सनराइजर्स हैदराबाद और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के बीच मुकाबला खेला गया, जहां बेंगलुरु ने पहले बल्लेबाजी का निर्णय किया और एक सौ बानवे रन तीन विकेट के नुकसान पर बनाए। इसके बाद एक सौ तिरानवे के लक्ष्य का पीछा करने उतरी हैदराबाद की टीम 125 रन पर ऑल आउट हो गई और बेंगलोर की तरफ से जो स्टार गेंदबाज रहे वो रहे वानिंदु हसरंगा। वानिंदु हसरंगा की बात करें तो उन्होंने 4 ओवर के अपने पूरे स्पेल में एक ओवर मेडन डाला। इसके अलावा 18 रन देकर 5 विकेट चटकाए। वानिंदु हसरंगा का इकोनॉमी 4.50 का रहा। हसरंगा के विकेट्स की बात करें तो उन्होंने एडन मार्करम को 21 रनों के निजी स्कोर पर पवेलियन वापस भेजा। इसके अलावा निकोलस पूरन को 19 रनों के निजी स्कोर पर पवेलियन भेजा और साथ ही साथ वानिंदु हसरंगा ने जगदीश सुचित और शशांक सिंह को भी आउट किया और इसके अलावा उन्होंने उमरान मलिक को भी एलबीडब्ल्यू करके पवेलियन की राह दिखा दी। वानिंदु हसरंगा ने लगातार 2 विकेट चटकाए और वो अपनी हैट्रिक से चूके, लेकिन वानिंदु हसरंगा का गेंदबाजी का जादू ऐसा रहा कि बेंगलोर इस मुकाबले को 67 रनों से जीत गया। हसरंगा के आईपीएल के इस सीजन की बात करें तो उन्होंने कोलकाता के खिलाफ भी 4 विकेट चटकाए थे। इसके अलावा लगातार टीम के लिए बेहतर गेंदबाजी कर रहे हैं और अब उन्होंने अपना पहला 5 विकेट हॉल IPL में ले लिया। इसके अलावा आपको बता दें कि साल 2021 में भी वानिंदु हसरंगा ने 2 मैच खेले थे लेकिन विकेट नहीं चटका पाए थे और इस सीज़न उन्होंने विकेट चटका करके टीम के लिए शानदार गेंदबाजी की है। हसरंगा के इस सीज़न की बात करें तो उन्होंने 12 मैचों में 21 विकेट चटका लिए हैं और पर्पल कैप की दौड़ में शामिल हो चुके हैं। क्या राय है आपकी उनको लेकर कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, वन इंडिया को जरूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार।